गंगा का ये किनारा है जहां से हर हर महादेग पिनारी लग रहे हैं तो नरेंद्र मोदी जी के लिए भी नारी लग रहे हैं मा गंगा के साथ काशी के साथ आपका ये जो रिष्टा है वो क्या कहलाता है नामंकन का मौका है पूजा पाथ करके मा गंगा को प्रडाम करके आप आ रहे हैं एक तो आज दो अवसर हैं गंगा सप्तमी है और इसी दिन मा गंगा का प्राकटने हुआ था और यही दिन है जिदिम शिवजी ने उसका जो रौद्र रूप था उसको अपनी जटाओं में समा लिया और फिर धीरे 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 जन हीत में मा गंगा को प्रभाहीत किया कि धरती पराने में तो देर लगी थी लेकिन प्राकट्ट महुत सव थाज तो ऐसा एक शुभावसर है दूसरा मैं अनुभाव करता था जब पहरी बार में हैं मेरी पार्ठी ने मुझे हां चुनाव लगने के लिए कहा तो मैं कह रहा था कि भाईवार मसाद रूप से मरे मन म निकला था तो मा गंगा ने बुलाया है लेकिन 10 साल का मेरा जो यहां से नाता रहा है तो मेरी पुरानी दुनिया थी उससे उसे मुझे लिंग कर दिया और फिर मैं एक बार गंगा की गोद में समा गया मा गंगा ने गोद ले लिया है आपको और इसलिए मैं हमेशा और मां के जाने के बाद मुझे भाव और ज्यादा तीवर हो गया है मेरे रग रग में मेरे भाव विश्व में मां गंगा ने उस रिक्तका को भरा है मां को याद करते हुए आप अतने भावख हो रहे हैं अप्रधानमंत्री जी कि यह जो आपकी भावना है मां गंगा ने एक वक्त पर आपको बुलाया और फिर आप काशिवासी ही होकर रह गए यहां के लोगों का जिस तरह से प्यार उसने आपको मिलता है और मां गंगा काशिवाद काशिवाले तो यह भी कहते हैं कि अगर रानी अहिल्या बाई के लेकिन जब दस साल पहले में आया था तो एक जन प्रतिनीजी बनने के लिए यहां के लोगों के मतदाता के रूप में नागरिक के रूप में देख करके आया था लेकिन दस साल में उन नागरीकों ने, उन कास्य वास्कियों ने, मुझे देखते ही देखते, बनारस की परादिया, आप पूरे बनारस की परादिया, रोडशो के गवरान जिस तरह का जन सैलाब उम्डा हुआ था, आपकी एक नजर लोगों पर पड़ जाए, उसके लिए लोग व्याकूल हु वो क्या बताती है काश्वी में जब आप आते हैं और बनारिस्या हो जाते हैं इसका मुल्यांकन मैं नहीं कर सकता हूं लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि भारत के नागरीकों के अंदर एक अध्यात्मिक प्रभा अभिरत बहता रहता है और वही भारत की आत्मा है वो अलग लग लोगों के ब्यावार में किसरे किसी रुप में प्रगण होती है और मुझे जब दो लोग इतना प्यार देते हैं इतना आश्रवात देते हैं तो मैं उसमें मुझे नहीं देखता हूं नहीं मेरे सामर्थ को देखता हूं नहीं मेरे कुछ कीए हुए कामों को देखता हूं जह मुझे आश्रवात देते हैं भक्तः भाव की अभिविक्ति करते ह helmets तो मुझे लगता है यहमेरी जिम्म्यवारी बहुत बढ़ गई है मेरा दाईत वह दिनों- porridge और जब समाज का छोटे से छोटा व्यक्ति और परिवार का छोटे से छोटा बच्चा समान रुप से भाव व्यक्त करता है तो मुझे लगता है कि पहला मुझसे कोई गल्ती नहुज़ कि दूसरा मेरे मन में भाव रहता है कि वाजपा नहीं है लेकिन तो तम मुझे लगता है कि शायद परमात्माने स्वयम ने कि मुझे कि किसी काम के लिए बैचा है और परमात्माने भारत भूमी को चुना परमात्माने मुझे चुना और एक प्रकार से मैं अब सारे बंधनों से विरक्त होकर करके है हर काम को परमात्मा की पूजा समझके करता हूं इस्वर की आराधना समझके करता हूं और जो मैं इस्वर के रूप की बात करता हूं तो वह एक्षवर जो हमने किसी ने देखा नहीं है निराकार है दूसरा बजनता जनारधन को भी इश्वर का रूप मानता हूं तो 140 करोड देशवासी को इश्वर का रूप मान करते हैं परमात्माने मुझे जितना जीवन दिया है उसकी एक-एक शान, एक-एक पल और शरीर का एक-एक का सिर्फ और सिर्फ माँ भारती के लिए हैं 140 करोड देशवासी के लिए हैं और यही मेरी इश्वर की आराधना है अब देश के लोग यही जानना चाहते हैं कि एक नरेंद्र मोदी जो बड़े और कड़े फैसले लेने के लिए जाते हैं उनकी जो जुबान है वो सोचने लगती है कि क्या बोला जाए तो यह जो दो अलग अलग नरेंद्र मोदी है इसको अलग अलग नहीं है आप तो अब कम परिजिन मेरी ने कर रहा हूं लेकिन जो मैने सिखा है इस में इस से में समझा सकता हूँ आप स्रीकर्ष्ण को गायों के बीच देखें और स्रीकर्ष्ण को अर्जुन का रद चलाते देखिए आपको दो रूप देखेंगे लेकिन कृष्णा एक है क्रिष्णा अलग नहीं है अलग-अलग घाटों से हम होते वे जा रहे हैं अठासी घाट हैं इस पूरे काशी नगरी में नमामी गंगे प्रोजेक्ट के तहट आपके और से बहुत जादा काम करवाया गया और यहां पर घाटों की साफसफाई अपने आप में लोगों को आकरशित भी करती है 2017 और 2018 का जो काशी में आने वाले लोगों का आकरा था वो तक्रीबन 62 लाग था 2022-23 में वो पहुंचकर 7 करोड हो गया है और काशी के लोग बताते हैं कि जब-जब मोदी यहां आते हैं तब-टब परड़िटों के तादाद, शधालों के तादाद बढ़ती चली जाती है हमारे देश में दुरभाग्य से भारत के इस सामर्थ को नकारा गया इतना ही नहीं उसको एक प्रकार से नीचा दिखाने का भरपूर प्यास हुआ कि 140 क्रोर का देश हर बेटे की इच्छा रहती है कि मैं मेरे माबाप को गंगास नान कराओंगा मेरे माबाप को चार धम की आतरा कराओंगा अब मैं अध्यात्म भावकता सब छोड़ दू लेकिन मैं एक कॉमर्चियल मेंड से सोच हूं फैनांसल मैंड से सोचे हूं 140 करोर का मार्केट जो गंगा जाना चाहता है जो द्वादस जोति लिंग जाना चाहता है जो अस्ट्र गणेश की पूज़ा करना चाहता है जो एक चलता है किया उनको सुद्द पानी नहीं मिल ला चाहिए उनको सभाई नहीं यो राध घुजारनी तो अच्छी ववस्ता नहीं मिल ने चाहिए उनको आप अपनी चीजों को सनमान करते हैं गवरव करते हैं तब जाकर के दुनिया करती है और जी ट्वेंटी समीट में मैंने प्रयोग किया कि मैं जी ट्वेंटी को मोधी तक समीट नहीं रखूंगा मैं जी ट्वेंटी को दिल्ली तक समीट नहीं रखूंगा मैं जी ट्वेंटी को देश के अलगरक स्थानों पर 200 मिटिंग करके ले गया और उसका परणाम यह हुआ कि जी ट्वेंटी का काम तो हुआ लेकिन दुनिया को और सारे डिसेजन मेकिंग लोग आते थे यहां करीब एक लाख लोग आये थे दुनिया के महत्वपुन देशों के दिलने प्रक्रिया के जो महत्वपुन के लोग होते हैं से करीव एक लाख लोग आये थे बिल्कुल और उन एक लाख लोगों ने इस सारा देखा तो उनको जो दिल्दी के बाहर के उनको लगता यह देश ऐसा है इतना विविताओं से भरा हुआ है तो मैंने मेरे देश का ब्रांडिंग करने के लिए भी जी ट्वेंटी का उपयोग किया विश्व के कोई नेता आते हैं मैं उनसे गंगा अर्थी करवाता है उसमें म प्रकूरती के संगर्ष करने वाले लोग नहीं है हम प्रकूरती का संवर्षन करने वाले लोग है हम प्रकूरती का संवर्धन करने वाले लोग है और दुनिया जो ग्लोबल वार्मिंग की चिंता करती है ना गंगा आर्थी कराकर कि उनको सिखाता हूं कि ग्लोबल का वो धाम आ जाएगा जिसका काया कल्प करने का काम आपकी ओर से किया गया और सतर हजार लोग एक बार आके वहां पर दर्शन कर सकते हैं इतना भव्य बनाए गया है तो बाबा विश्वनात का आशिरवाद चार सो पार के लिए मिल रहा है क्या एक तो मेरा मूलत है ये फिल मोगरा और संतुन नाम है मभूल गया और लाखों लोग आते हैं एक ट्वाइलेट नहीं वह जब पैड़ के नीचे सोते थे तो मैंने सबसे पहला उसको रिनोवेट किया तो अपसे मुझे लगा ही एक बड़ी ताकत है और एक प्रकार से आदिवासी समाजने मुझे प्रे अन नाव था है तो मेरा काश में रोड़न हो वो और दूसरे दीन मेरे हैं सोमना में सोमना ट्रश की मिटिंग थी तो मैं यहां काशी रोड़े राथ को गुझ्रात जाकर के सो ना आपि तो दॉई ने कर गाई तू मैंा से मLटा मेरी और नहीं रहता है तुट मैं आट पढ मेलो तब भी दोपर को मिलो तो भी रात को मिलो खाना खाया कहा चाहिए हो मैंने कमा में काशी साया है तो तुम काशी गए ते मेरे लिए अस्टिए था उसमय उनकी उमर 93-94 होगी कि नहीं का तुम बो काशी विश्वनाद जाते हो कर नहीं जाते हो कि मैं तुम्हें काशी विश्वनाद सब्द कैसे आदे पूले नहीं मैं गई हूं पूले 40-50 साल पहले गई तेरे पिता जी ले गए थे तो बोले वहीं मंदिना जो लोकों के घरों में जैसे जाते हैं गलियों मैं जैसे किसी घर में जा रहे हैं मिलने के लिए और फिर पता दूंगे देने डिख्यां मैं तो मृष्ण सब्केरण है ते में मैं तो बैटे हो यह कीसी ध्रीय werd जा में जैसे घर पते हुए मेरे माँ पढ़ा लिए हुए उनको इश्वनात यादना उनको लोग द्रूश्य आदे इना बाब मैंसे मेरे मा की मेहरी बहुत शार्फ ती आखरी तक मैंने दिगए बहुत शार्फ थी तो एक और दूसरा मेरे मा के एक वाग़्े मुझे ये मैं कभी भूल नहीं सíbाओ और वही वाँ जब सौ साल की हुई और उनका सो का जन्मदीन था तो मैं मा के पहर छुझे गया था हम कभी जन्मदीन वगए तो मना यह नहीं जीमन में तो माने कहा मैं मेरे लिए तो कुछ कहो तुम मैं क्या करूं तो मेरी माने जो वाक्य कहा है शायद बड़े-बड़े पंडीतों के लिए भी बड़ा मुश्किल होगा ज्यादा वो बोली नहीं उसने का देख भाई दो चीजे धान रखाए इसका दाथ मैं एक और बात है तो मैं पहली बार जब मेरा मुख्यमंत्री बनना ताय हुआ तो मैं दिल्ली से गुजरात गया तो मैंने सोधे पहले मा को मिलके बताओ कि मैरी नौकरी बदल रही है तो मैं गया मार को का मा में गुजराता जाओगे तो उनकी खुशी एग मैं गुजराता गारा फिर मैंने का मुझे ऐसाई काम मिला है मैं काम करो अच्छा तो बोले एक काम देखना गुज्रादी में शब्द है लांच रिश्वत के लिए बोलता है बोले देखे दो काम जुरू करो लांच लेना नहीं और गरीब को भूलना नहीं यह दो बाते करें सब्सक्राइए इतने साल मुक्यम्तरित इतने साथ अंतर है वाक्तारिंता को me मद्दी मास जुदिमे संद्स्वास का संब्धिया दो काँ सवाल थे करो क्या एक काम करो बुद्धी से पाई जीवन जीओ सुद्धी से तुमैने बैर म recently तो यह दोनों चीज़े में जोड़ के देखता हूं कि उनके अंदर एक साथते था एक विरक्त भाव था और वह अपने बेटे को अपनी परस्नल पॉपर्टी कभी मानती नहीं थी परस्नल पॉपर्टी कभी निमाना उसने उसने मान के चली कि यह ठीक है मैंने जन्म दिया है कि देश के लिए काम करें अब देखिए मैं गांदीनेगर मेरे करें मेरी मां दो किलूमेटर दूर एक कमरे वाले घर मेरे ती ती मैंने का मां यहां करके अगर तुम रहोगी तो रह सकती हो मेरे हाँ सरकारी मकान है कमरा है उतने का मैं तो रह लूँगी तेरे काम का क्या हो बिल्कुल और मा के जीवन की अमिट शाप आप पर दिखाई भी देती है और मौजुदा वक्त में हम सब जानते हैं कि मा बहनों का प्यार दुलार आपको कितना मिलता है कहीं भी आप जाते हैं बड़े-बड़े सब्सक्राइब के बड़े सारे सवाल है आपके लिए तो मैं अब आ जाती हूँ उत्तर प्रदेश में हमें आपने भव्य रोड शो कर लिया है और यूपी की यह देश ने कहा है हमको करने के लिए और देश इस मेरे भावना को और देश्य आदेश को बराब से त्यूनी है उत्तरपदेश तो खायर हमें भरपूर आशिरवाद देगा ही देगा कोई कमी नहीं रहने देगा कॉंग्रेस का खाता भी नहीं खुलेगा यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा कॉंग्रेस का खाता भी नहीं खुलेगा राय बरिली से तो राहूल गांधी मैदान में हैं वो मिडिया के लिए बहुत महत्पपूर्ण परिवार है और मिडिया के लोग उस परिवार को बहुत समाल भी रहे हैं और साइद उनकी कुछ मजबूरिया रही होगी पिछले 7-8 साल में तो वो समाले मुझे उसके लिए कु क्यों भागना पड़ा है वो पराजे देख चुके हैं और वाइनार से भागने के बाद राइबरेली आने के निरने के पहले उन्होंने अपनी भाषा टोन बहुत ही तीखा कर दिया है और अनाप सनाप चीजे बोल रहे हैं तो केरल ने उनको बहुत सबक सिखा दिया है केर तो उन्होंने चलाया अब वो कहते हमें दगा दे करके भाग गए थी कि चलो में एमीटी से हार गई एक भी आये थे क्या है यहां सपा के साथ है वह पहले भी सपा बसपा कॉंग्रेस तीनों निकल चुके थे यह दो नौजवान भी पहले परील उतारते थे ट्रक पे चड़तर के काली बंडी पर जन जाकेट पहन करके लेकिन उत्तरप्रदेश की जनता इन दो लोग पहचान गई और उसने देखा है कि और एक अल्टरनेट मोडल है जो उत्तरप्रदेश के जीवन को बदल था और योगी जी के नेट्रूत में चीज़े हुई है परिवर्तन आया है और उसका असर है और मुझे आध है जो मेरी माने मुझे कहा था तो मैं कुछ को नहीं कर पाए क्योंकि यहा होना दिल्ली में बीजेपी की सरकान होना उत्तरप्रदेश का सबस्क्राइब उत्तम भागया है आप योगी जी के तारीफ कर रहे हैं कि वह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं उत्तरप्रदेश के लिए मेरा मुझे ऐसी टीम मिली है हर राज्य में चाहे वीपक्ष में हो तो महराष्टा और बंगाल क्या चैलेंज बनेगा बीजेपी के लिए और महराष्टा में शरत प्रवार जी का बयान आया है उन्होंने कहा है कि छोटी-छोटी पार्टियां कॉंग्रेस में आगामी वक्त में विलाय कर लेंगी उनके बयान को कैसे देख देखिए उनका बयान आया बारमती के चुनाव के बाद और सरत्प्रवार का बयान है तो मतलब उसमें कोई महत्वा है और मैं पक्का मानता हूं सरत्प्रवार मान चुके हैं कि मानने विपक्स परड़कना संब्वाव डहीं है क्म नमब्च कर देती है तो हो सकता है मानने विपक्स के लिए जो नंबर चाहिए उनको मिल जाएगा और इसलिए वह मानने विपक्स के डिशा में जाना चाहते और इस लिए कि मानने विपक्ष मनाने के लिए इन सब को मर्च कर दिया जाए अब मुझे पता है बहुत कड़ी धूप है लेकिन छोड़ी जल्दी जल्दी और मेरी जिन्दगी में बहुत बड़ा वह नहीं रखती है कि मैंने जिन्दगी इसे इसी प्रकार से जीए है मैं सुख भैभा मै हुआ सजूरी तका कंशी जगों पर जाकर आप राली को संबोधित करते हैं फिर साम को रोड़ शो करते हैं फिर रात में मीटिंग करते हैं इतनी जो ताकेत करते हैं लेकिन मैं जो चुचा हुआ हो मुझे दुनिया को संदिक जरोगी नहीं आहें परमात्मा ने मुझे भेजा है और मात्मा ने मरे से काम लेना तेय किया है ये उर्जा भी परमात्मा देता है प्रेरणा भी परमात्मा देता है उर्षार्थ करने की दिशा भी परमात्मा देता है ये सब कुछ उपर वाले की कृपा है इसलिए राममंदर का निर्माण आपने करवाया और उसके बाद वहां पर रामलला की राममंदर का निर्माण कि अगर ये इसका स्रेज आता है तो पांक्सो साल तक तपस्या करने वाले तेमा बरिधान करने वाले मेरे देश के सभी महा पूरुश को मेरे बीदेश के जन्स जनार्धन को इस का स्रे जाता है लेकिन परमात्माने scandule और जनता ने मुझे निमित्त बनाया शायद वह इस्वर की करपा है चुनाओ में मुद्द हो पहले भी मुद्द नहीं था आज भी नहीं दो गया राम मंदिर स्था का मुद्द है जिनों ने ऄल मंदिर की निमंतनी को ठूकरा दिया उनको डर कहते हैं ऑं अप सबने बात कहते हैं यहां पर एक दो जल्दी जल्दी से सवाल और में पूछूंगी यह आत्मदश्वास आपने कहा कि जनता जनादन का प्यार मिलता है परिक्षा पे चर्चा हमने अक्सर आपकी देखी है अभी परिक्षा चल रही है दो सो तीन सौट सीटों पर चुनाब गुजर उनको मेरी बहुत शुक्तामनाएं हैं और जो उत्तिन होने में थोड़े पीछे रह गए हैं मैं उनके लिए कहूंगा निराश मत होना जीवन में यही सब कुछ नहीं होता है और इसलिए मैं दस्वी बाहरवी के सभी बच्चों को और उनके मात्तिता को भी कहूंगा कि मैं इसे मेरी कसोटी नहीं मानता है यह जनता जनोर्दन खुद को कस रही है जनता सोच रही है कि हम ऐसा क्या करें ताकि मोदी दुनिया में भारत की साख और बढ़ाए हम ऐसे मोदी को कितना मजबूत करें ताकि मोदी कभी ठके नहीं रुके नहीं जुके नहीं तो जनता जनार्दन उन्होंने जो 400 पार का संकल पलिया है उसकी पूर्ती के लिए जनता जनार्दन जी जान से जुटी हुई है अब मैं आ जाती हूं आपने कहा कि लोग है हर लेकर आने को लेकर यहां पर एकसर विपक्षिदल आप पर निशानस आते रहते हैं तो कैसे उनको जवाब देंगे कैसे यह संभव हो पाया था क्या किया था प्रधान मंत्री नरेंद्र मोडी ने मैं समझता हूं कि इसकी गहराईयां मेरे विदेश मंत्री जीने बहुत ड जै हैं कि कैसे आये उनके माबाब को पता है कैसे अलिए देश वाद्शिओन को पता है कैसे आये मेरे लिए का फीं मुझे अपने शब्दों में क्या कहने की जो ते है assassins का अपने जिक्र किया था जिसके बात बहुत ज्यादा चर्षा हुई ती चूड या पहनाने को लेकर उस पर क्या कहेंगे प्रधान मंत्री जी आप देश से लेकर विद्धान चाहिए उनको पूछना चाहिए उनको पूछना चाहिए चार सो पार का आप नारा दे रहे हैं और जी सेवन जो इटली में होने जा रहा है चार तारी को जब यहां रिजल्ट आ जाएगा जूज़े आप जाएंगे बहाँ पर जी आश्यपत समारों हो करके मेरा जाना हो जाए और अपकी बार चार सो पार यह नारा बिल्कुल कायम है नारा नहीं है यह देश की जनता का संकल्प है इसको नारा मत मानिये